ओके, तो वापस चले हम लोग अपना बात में। अच्छा, अब हम बोले, लगता है कि आप लोगों का बात खत्म हो चुका है। ठीक है, आप लोग जो भी ट्राई किए ठीक ही किए। इट विल डिसाइडेड बाय, बहुत सिंपल अगर बात में बोले तो अब दूसरा क्वेश्चन ही पूछ रहे हैं कि किसी भी चीज का प्राइस, किसी भी चीज का प्राइस इन जनरल किस बात पे डिपेंड करता है। एकदम बहुत जनरल सा क्वेश्चन पूछ रहे हैं, किसी भी चीज का प्राइस इन जनरल। हाँ बोलिए अनिमेश।
डिमांड और सप्लाई।
आ, अच्छा, आकांक्षा से आपको मौका देते हैं। आकांक्षा।
सर डिमांड बोल रहे थे हम भी।
हम्म, हाँ शिवम बोलिए। आरती क्या बोल रही है?
तो हम भी डिमांड एंड सप्लाई ही बोल रहे थे।
हाँ, दैट इज करेक्ट। ये जो होगा, किसी भी चीज का जो प्राइस होगा that is decided by demand and supply. ठीक, बहुत सिंपल है ये, ये डिमांड एंड सप्लाई। तो अगर करेंसी का भी बात करें तो currency will be decided by demand and supply. ठीक, तो ठीक है, ये तो बात हो गया। अब जनरल देखिए, दिमाग में बैठाते जाइएगा कि एक बात बोल रहे हैं कि the value of currency will be decided by demand and supply. तो वो वैल्यू जो होगा, वो वैल्यू कोई करेंसी स्ट्रांग हो सकता है या कोई करेंसी धीरे धीरे करके वीक हो सकता है, दोनों ही पॉसिबिलिटीज है, या तो स्ट्रांग होगा या वीक होगा। तो हमको जानना ये है कि ये करेंसी स्ट्रांग कब होगा। हम लोग ये देख लिए कि depends on demand and supply. तो करेंसी स्ट्रांग कब होगा? चलिए इंडियन रुपी को एक एग्जांपल ले लेते हैं और एक लेते हैं डॉलर को। तो इंडियन करेंसी को स्ट्रांग करना है, कैसे होगा? मतलब किस आ, कौन सा वो आ, कारण हो सकता है जिसमें कि इंडियन करेंसी स्ट्रांग हो जाए? आरती बोलिए।
हमको लगता है एक्सपोर्ट बढ़ेगा तो स्ट्रांग होगा करेंसी।
अच्छा अच्छा, आप और डिटेल में चली गए, हम उतना डिटेल में अभी जानना नहीं चाह रहे। अनिमेश,
पर डिमांड बढ़ेगा करेंसी का।
मतलब रुपी का डिमांड बढ़ जाएगा, है ना? रुपी का डिमांड बढ़ जाएगा, रुपी का डिमांड बढ़ जाएगा, रुपी का डिमांड बढ़ेगा तो इसका सप्लाई पूछ रहे हैं, इसका सप्लाई रुपी का ज्यादा हो जाएगा तो डिमांड बढ़ेगा या सप्लाई कम हो जाएगा तो डिमांड बढ़ेगा? वो सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछ रहा है, हाथ उठाते रहिएगा। पूजा बोलिए।
सर सप्लाई कम होगा तब डिमांड बढ़ेगा।
ठीक है, सप्लाई कम हो जाएगा, डिमांड बढ़ेगा, ठीक है। इतना बात हम लोग इतना पे आके अब, अब आगे हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। बात यह है कि आ, कोई कंट्री जो उसका करेंसी का जो वैल्यू होना चाहिए, ठीक है, रिपीट कर रहे हैं, कोई करेंसी का जो वैल्यू होना चाहिए, कैसे डिमांड सप्लाई पे, उस पे वो उसको क्या करती है, वो इंटरफेयर करती है, और इंटरफेयर करने के बाद उसका वैल्यू को वो मैनिपुलेट करती है, यानी वो जो चाहती है वो वैल्यू होने देती है, वो वैल्यू डिमांड सप्लाई पे नहीं होता। तो ये अगर ऐसा कोई कंट्री हो तो इसको बोलते हैं currency manipulator. ये जो ये है हमारा यूएस, यूएस आपको पता है it is a great economy, economic power, और ये जो होता है ये सारी कंट्री पर नजर रखता है कि कोई अपनी करेंसी को मैनिपुलेट तो नहीं कर रहा है, ठीक, कोई अपनी करेंसी को मैनिपुलेट तो नहीं कर रहा। तो India को पहले भी एक बार वॉच लिस्ट में डाला जा चुका है, currency manipulator watch list, not currency manipulator list but watch list, और कभी-कभी वो लिस्ट में भी डाल देता है, यानी कि तो confirmed, you are confirmed currency manipulator. अभी क्या है, India एक बार आया था currency manipulator का लिस्ट में, और अभी जो है वो currency manipulator का लिस्ट में, currency manipulator का, सॉरी एक रिपीट कर रहा है, एक वो currency manipulator का लिस्ट में एक बार डाला गया था, उसे बाहर हो गया था, और फिर से currency manipulator वॉच लिस्ट में फिर से India आ चुका है। Currency manipulator watch list, not list, currency manipulator watch list. अब ये जो होता है, आ, साल में दो रिपोर्ट्स बनते हैं, दो रिपोर्ट्स बनते हैं, तो अगर कोई कंट्री वॉच लिस्ट में आ जाएगा तो अगला दो रिपोर्ट तक वो उस लिस्ट में रहेगा और उससे बाहर नहीं निकल सकता, और दो रिपोर्ट के बाद ही वो बाहर निकल सकता है। तो ये currency manipulator लिस्ट में आ गया। हम, हम और एक्सप्लेन करेंगे, आप कुछ क्वेश्चन आपका कमेंट में उठ रहा होगा, हम और एक्सप्लेन करेंगे।
तो इससे क्या हुआ? कुछ नहीं, कोई पेनल्टी नो, लेकिन वर्ल्ड में उस कंट्री का जो स्टैंडिंग होता है दैट वो गिरता है। तो ये एक प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है। तो अब हम आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि कोई कंट्री, खास करके India जैसा कंट्री, अगर currency मैनिपुलेट करेगा तो क्यों करेगा? अब what will be the objective to be served? हाँ अनु बोलिए।
सर ट्रेड बढ़ाने के लिए एक्सपोर्ट।
एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए क्या आप एक्सप्लेन कर पाएंगी कि एक्सपोर्ट कैसे बढ़ेगा?
सर करेंसी का अगर वैल्यू कम करेंगे तो ऑब्वियसली एक्सपोर्ट थोड़ा इंक्रीज करेगा।
इंक्रीज करेगा अगर हम लोग करेंसी का, क्या बोलिए फिर से रिपीट कीजिए, करेंसी का
सर वैल्यू अगर करेंसी का डिक्रीज करेंगे तो।
डिक्रीज करेंगे। आप ये बता सकती है कि वो एक्सपोर्ट इंक्रीज करेगा तो क्यों करेगा? अभी आप ही से क्वेश्चन पूछ रहे हैं, रीजन क्या है?
क्योंकि अ, क्योंकि सर फिर कंट्रीज ज्यादा इंटरेस्टेड होगी ट्रेड में
नहीं, ये ये एक्सप्लेनेशन नहीं है।
India के साथ।
हाँ, कोई बता सकते हैं कि क्यों? आरती बोलिए।
करेंसी का वैल्यू अगर कम होगा तो कम पैसे में दूसरी कंट्रीज ज्यादा सामान यहाँ से खरीद पाएगी, तो इससे India का एक्सपोर्ट बढ़ेगा।
यानी कि India का जो वैल्यू है, सामान का वैल्यू, वो India का सामान का वैल्यू, India का सामान का वैल्यू फॉरेन कंट्री में गिर जाएगा, ठीक। और इस कारण से जो फॉरेन कंट्री के लोग हैं वो ज्यादा लोगों को, सॉरी, ज्यादा गुड्स को वो मंगा पाएंगे। तो this is very simple reason, ठीक है।
सर
हाँ निमेश,
एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए।
हम ये बोल रहे हैं कि अगर हमारा करेंसी का वैल्यू कम होगा, हम जो वे में हम बोलना चाह रहे हैं, तो हमारी, हमारे सामानों का कीमत फॉरेन कंट्री में गिर जाएगा। यानी कि फॉरेन कंट्री में हमारे गुड्स का लैंडिंग कॉस्ट, फॉरेन कंट्री में हमारे सामान का जो लैंडिंग कॉस्ट है वो कम हो जाएगा। ये आप लोगों को कई बार हम क्लास में समझा चुके हैं, I hope आप लोगों को याद होगा, हम कई बार कई बार समझा चुके हैं। आ, किसी को कोई डाउट है क्या?
या किसी को लगता है कि हमको एक बार फिर से समझ लेना चाहिए? नहीं है, यानी कि सारे के सारे लोग क्लियर है। ओके, तो ठीक है, तो अब हमको अब बताइए, अब अगला क्वेश्चन मेरा है, मेरा अगला क्वेश्चन ये है कि अपना करेंसी का वैल्यू, अपना करेंसी का वैल्यू हम लोग कम करने के लिए आ, क्या कदम उठाए? यानी कि अगर हम currency manipulator, manipulator सचमुच में हैं अगर, तो हम लोगों को अपना करेंसी का वैल्यू को गिराने के लिए क्या करना चाहिए? पूजा बोलिए,
सर वैल्यू गिराने के लिए तो मतलब करेंसी का सप्लाई को बढ़ा देना पड़ेगा ना।
क्या कोई और भी रास्ता है?
इंटरेस्ट रेट कम करना होगा।
वो बहुत घुमावदार रास्ता है। एक, एक बात ठीक बोली है वैसे, लेकिन और कोई रास्ता है तो कोई और बोलेगा। आरती?
गोल्ड खरीद लेना।
अच्छा, एक, एक हाँ, आरती क्या बोल रही है?
वैल्यू करना ही मेरे को तो ये समझ में नहीं आया सर, <laughs> क्या करेंगे डिवैल्यू करते हैं।
अच्छा, देखिए, उस, उसका उल्टा कर सकते हैं ना, जो वो बोली कि सप्लाई बढ़ा देंगे हम लोग आ, अपना करेंसी का। एक दूसरा रास्ता है कि मार्केट में जो डॉलर है ना उसको खरीदना शुरू कर दीजिए। ठीक, तो मार्केट में अगर डॉलर को खरीदना शुरू कर देंगे तो क्या होगा कि डॉलर हो जाएगा कम, हमारा करेंसी उस मुकाबले में ज़्यादा हो जाएगा, और ज़्यादा हो जाएगा तो हमारा करेंसी डिवैल्यू हो जाएगा। ठीक, ये कॉन्सेप्ट मेरे ख्याल से आप लोग समझ गए हैं, इतना कॉन्सेप्ट कि आ, कैसे करेंसी को मैनिपुलेट करते हैं। अब आते हैं हम लोग क्राइटेरिया में। हम इतना बात इसलिए किए ताकि आप लोग आगे समझ सके। आरती न्यूज़ पेपर पढ़ रही है ना?
हाँ सर, पढ़ रहे हैं सर।
अनुवाद करते हैं आपसे। हाँ, पे, पेपर बिल्कुल टच में रहिएगा। और अ, अभी अमेरिका वाला देख, हाँ, अनुवाद करें तुरंत, अनुवाद करते हैं।
शिवम मावी का माइक्रोफोन फोन।
नहीं, आवाज नहीं आ रहा। अनु, अनु आवाज नहीं आ रहा है। अच्छा, आपसे और ब- एक बार ट्राई करेंगे। और वो जो अमेरिका वाला न्यूज हुआ उसको, उसको देख लीजिएगा। ये अब एकदम हॉट टॉपिक, अभी सबसे बड़ा टॉपिक यही है। आपका टेंथ को है ना?
हाँ सर, टेंथ को है, सेकेंड हाफ में।
अच्छा ठीक, ठीक है, हो जाए होगा फिर बताइएगा।
हाँ सर।
आ, अनु क्या बोल रही है?
सर आवाज आ रही है?
हाँ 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 हाँ,
सर वो शिवम मावी का माइक्रोफोन ऑन नहीं हो रहा है, वो चैट बॉक्स में आपको मैसेजेस देखने बोल रहे हैं।
वो तो हम देख रहे हैं, लेकिन आ, हम नहीं चाह रहे कि बहुत ज़्यादा मिस्ट्री क्रिएट रहे, हमको पता तो चले कि है कौन। ठीक है, आगे चलते हैं। और क्योंकि ऐसा होता है ना कि आ, हमको लगता है ऐसा कि इससे क्या होगा कि सबका ध्यान जो होगा ना वहाँ पे खींच जाएगा, इंक्लूडिंग मी। वो ये मतलब इतना मिस्ट्रियस नहीं होना चाहिए। हाँ, अगर कुछ इश्यूज है तो वो हमको पता तो चले। अच्छा, हम लोग आगे बात चलते हैं, आगे बात करते हैं। ठीक है, तो आ, हाँ, तो ये जो है ये यूएस किसी कंट्री को कब बोलता है कि currency manipulator है, उसमें से थ्री में से टू क्राइटेरिया जो है वो फुलफिल होने चाहिए। एक क्या है कि there must be significant bilateral trade surplus. ठीक, सिग्निफिकेंट बायलैटरल ट्रेड सरप्लस मतलब कि यूएस में सामान ज़्यादा बेच देता हो और यूएस से सामान कम खरीदता हो, और वो जो होना चाहिए इन ट्वेल्व मंथ पीरियड ये ट्वेंटी बिलियन डॉलर होना चाहिए। आगे चलते हैं। आगे हमारा कि करंट अकाउंट सरप्लस जो है, ये आप समझ पा रहे हैं, ये इतना ज़्यादा सामान इतना का बेच रहा हो। जो करंट अकाउंट सरप्लस है वो उस कंट्री का जीडीपी का टू परसेंट हो जाए। ठीक है, मतलब कि ट्वेल्व मंथ में जितना बेचा जितना खरीदा, मेरा हमारा India का जीडीपी हंड्रेड है और हम जीडीपी हंड्रेड है, हम लोग दस रुपए का सामान, सॉरी, हम लोग हजार रुपए का सामान जो है वो बेच दिए है यूएस को, ये या हजार रुपए ही रखिए हमारा जीडीपी, हंड्रेड रुपए का सामान जो है हम, हम भेज दिए है यूएस को, और यूएस से हम खरीदे 98 का, तो हमारा सॉरी 80 का, तो ये 20 का गैप हुआ, दैट 20 इज 2% ऑफ 1000, ठीक, हमारा जीडीपी। तो अगर इस तरह का गैप हम क्रिएट किए हुए हैं जीडीपी का 2%, तो सेकंड क्राइटेरिया हुआ। And third is one sided intervention, ये इंपॉर्टेंट है, इसी के लिए सारा का सारा को समझा रहे थे। वन साइडेड इंटरवेंशन यानी कि कंट्री का जो जीडीपी है उसका 2% तक वो खरीद लिया है करेंसी, ठीक, 2% तक अगर करेंसी खरीद लिया है यानी डॉलर खरीद लिया है तो उसको माना जाएगा currency manipulator है। क्या बताए, बताइए कि फर्स्ट पॉइंट ये था हमारा कि यूएस के साथ उस कंट्री का ट्रेड सरप्लस होना चाहिए, that is that must be significant trade surplus. दूसरी बात है जो करंट अकाउंट सरप्लस है वो 2% ऑफ जीडीपी उस कंट्री का हो, और थर्ड है कि अपना जीडीपी का 2% तक वो डॉलर खरीद ले रहा हो, ठीक है। तो आप लोग समझ गए बात को। तो इस तरह से हम इसमें से कोई भी दो क्राइटेरिया फुलफिल कर रहे होंगे तो हम हो गए मॉनिटरिंग लिस्ट में आ चुके हैं, वॉच लिस्ट जिसको हम बोल रहे थे। तो इसमें और भी कंट्री है, India है, ताइवान है, थाईलैंड है, वियतनाम भी कहीं पे मिलेगा जरूर, China, Japan, Korea, Germany, Italy, Singapore, Malaysia भी है, और वियतनाम भी है कहीं, स्विट्जरलैंड और वियतनाम को भी नया ऐड किया गया है। तो ये सारे के सारे कंट्री जो है they are in currency manipulator, क्या था ये सब, मॉनिटरिंग लिस्ट में ये लोग आ चुके हैं, ठीक। अनु क्या बोल रही है?
और सर इस लिस्ट में मतलब अ, इस लिस्ट में अगर नाम आ जाए तो ऐसा कुछ डिसएडवांटेज या एडवांटेज ऐसा कुछ है क्या?
अच्छा, अभी हम बोले थे, जो सुना होगा वो बताएगा, जो थोड़ा ये था अलर्ट था। पूजा बोलिए।
सर अगर इसमें नाम आता है तो मतलब इंटरनेशनल मार्केट में मतलब वो मतलब थोड़ा अ, मतलब उन उसको थोड़ा नीचा नजर से देखा जाता है इस तरह से। अच्छा मार्केट में
हाँ, स्टैंडिंग है, स्टैंडिंग खराब होता है, आप लोग समझ गए बात को। तो फर्स्ट न्यूज कवर्ड, ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अच्छा इफेक्ट नहीं पड़ता सर।
हाँ, उसका कोई अमेरिका कोई ऐसा कोई पेन, पे, पेनल्टी नहीं लगाता है इस पर। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे हमारा है कि India और United States जो है वो एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किए हैं, वो आईपी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कोऑपरेशन के लिए। तो कोई हमको बता सकते हैं what is intellectual property?
अनिमेश।
तो किसी का आइडिया जो यूनिक हो।
अच्छा, आरती,
किसी का नोवेल क्रिएशन या आइडिया।
हम्म, ठीक है, अब एक्सेप्ट कर ले रहे हैं। ठीक है, और दोनों का ही सही ही बात है ऑलमोस्ट। कोई भी प्रोडक्ट हो, कोई आइडिया हो, कोई कॉन्सेप्ट हो, दैट इज वेरी नोवल। तो ये जो होगा दैट इज इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है ये सॉफ्टवेयर में भी होता है और मेडिसिन में भी होता है, मूवी में भी हो सकता है। तो ये सारे के सारे जो होते हैं ये ये मतलब टेक्नोलॉजी में, तो ये इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो होता है वो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी दुनिया में सबसे ज़्यादा ये अमेरिका में ही क्रिएट होता है और हम उसको आ, उसको चोरी करने के लिए जाने जाते हैं। तो इस चोरी करने को क्या बोलते हैं, टर्म क्या है? हाथ उठाइएगा। अनिमेश बोलिए। अनिमेश,
पायरेसी।
ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं पायरेसी। तो और ठीक, तो ये हम लोग जो होता है, हाँ, तो अभी उसके लिए कुछ कोऑपरेशन होगा यूएस में और India में, जिससे कि industry, university, research and development organisation, MSME, इन लोगों को इसके बारे में अवेयर किया जाएगा और बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या हैं इसके लिए नॉलेज जो होगा उस वो शेयरिंग होगा। तो आ, India में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को लेकर के जो अवेयरनेस है इवन गवर्नमेंट लेवल पे एक टाइम में बहुत बहुत कम हुआ करता था और इसका फायदा उठा करके आ, इसका फायदा उठा करके जो यूएस के कुछ लोग India की इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को आ, चोरी किए, ये हमारी गवर्नमेंट का फेलियर था। और वो फेलियर खास करके आ, ऐसा था कि देखिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी में क्या है ना, बहुत सारे नियम होते हैं। वन इज डॉक्यूमेंटेशन, कि अगर आप कुछ जानते हैं तो आप किसी से पहले जान रहे थे, उसके लिए आपके पास डॉक्यूमेंट्री प्रूफ होनी चाहिए कि देखो तुमसे पहले हमको पता था। और India में डॉक्यूमेंट्री प्रूफ नहीं होते हैं, नहीं होते हैं कहने का मतलब कि हमारे यहाँ पे अगर किसी को कोई आ, कट हो जाए बॉडी में तो मम्मी मम्मी पापा दादी ये लोग हल्दी लगा देते हैं। हल्दी के बाद घाव ठीक भी हो सकता है, लेकिन ये बात आप कैसे दुनिया को प्रूफ करेंगे कि ये हमारा देश का नॉलेज था? तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ेगा। आपकी जो नॉलेज है ये डॉक्यूमेंटेशन नहीं था, इस कारण से India से कई सारे जो ये मेडिसिन थे और इसका पेटेंट यूएस में जाकर के हो गया। बाद में सरकार आयुर्वेद वगैरह का बुक खोज करके प्रूफ की, बट बहुत माथापच्ची करना पड़ा। तो उसका एक इंडेक्स अगर सरकार बना लेती तो ये नहीं होते। खैर, तो ये यूएस और India जो है अभी इस पर कोऑपरेट करेंगे, पढ़ के समझ में आ जाएगा आप लोगों को, नहीं आएगा तो बताइएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। क्रिमिनल केसेज में आप लोग से पूछ रहे क्वेश्चन, क्रिमिनल केसेज होते हैं बिटवीन हुम? क्रिमिनल केस में दो पार्टियां कौन होती है? दीपक?
सर एक तरफ गवर्नमेंट रहती है और एक तरफ में मतलब अ, जो केस मतलब केस जिसके अ, जो खिलाफ में गवर्नमेंट।
ठीक है, एक एक्यूज्ड होता है एंड वन इज गवर्नमेंट, तो ये दो पार्टी होते हैं, इसमें विक्टिम का कोई रोल नहीं होता। तो अभी क्या है कि दिल्ली में एक लॉ बना है जिसमें कि विक्टिम जो है ये पिक्चर में लाया गया है, विक्टिम को, यानी कि जो विक्टिम को जो जो कल्प्रिट है वो कल्प्रिट जो होगा कन्विक्ट, वो उसको कॉम्पेंसेट करेगा for physical injuries, emotional, psychological trauma and even funeral expenses. ये सारे के सारे बातों के लिए कॉम्पेंसेट करेगा। उसमें ये देखा जाएगा कि जो एक्यूज्ड है या कन्विक्ट है वो कन्विक्ट का फिनेंशियल पोजीशन क्या है, ठीक, मतलब उसका वो भी नजर में रखा जाएगा। तो ये आ, बहुत दिन से India में एक डिमांड चल रहा था कि India में अब आपको पता है कि ये जो केसेज होते हैं, ये केसेज में एक पीपी होता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर। ये पब्लिक प्रोसिक्यूटर जो होता है वो केस लड़ता है गवर्नमेंट की तरफ से, और जो एक्यूज्ड होता है वो अपना डिफेंस एडवोकेट रखता है डिफेंस साइड से। तो अब इसमें क्या होता है फिर जो विक्टिम है उसका क्या काम है? तो विक्टिम का काम क्या है? विक्टिम का काम बहुत सिंपल है, वो है एज अ विटनेस, ठीक, विटनेस विक्टिम का। तो विक्टिम को चूंकि हमारा क्रिमिनल सिस्टम से गायब है, तो कई दिन से मांग चल रहा था कि विक्टिम को लाया जाए, उसका लॉस क्या है वो सब्जेक्टिवली उसी को पता है किस तरह का लॉस हुआ है, तो उसको कंपेंसेट करने का कुछ मैकेनिज्म निकाला जाए, तो इसलिए लॉ आया हुआ है। पढ़ के आप लोग समझ जाएंगे। आगे चलते हैं। ये, ये न्यूज, अगला न्यूज जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है UPSC प्री मेंस दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। द राइट कॉल, इसका टाइटल चेंज करके हम सीट देंगे आप लोगों को। तो ये मुद्दा ये है, हमको जानना ये है आप लोगों से कि फर्स्ट ऑफ ऑल कि बहुत आसान क्वेश्चन पूछ रहे हैं आप लोगों से कि आ, किसी स्टेट में बोलते हैं प्रेसिडेंट रूल लगाया जा रहा है, तो प्रेसिडेंट रूल लगाने के लिए क्या कंडीशंस होते हैं, कौन सा आर्टिकल है, कौन बता रहे हैं, आर्टिकल नंबर भी बताना है और कंडीशन क्या है। ओके, दीपक से पूछते हैं। दीपक।
सर 356 आर्टिकल।
अच्छा, इतना ही पता था। अच्छा,
और मतलब कि दो साल से ज्यादा नहीं लग सकता।
नहीं ये तो आप बहुत कुछ बताने लगे। नहीं वो नहीं, वो ठीक आप थोड़ा बहुत पढ़े, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, बट नहीं वो, वो हम पूछ नहीं रहे थे। तो आ, अनु बोलिए।
Sir armed rebellion.
नहीं, रॉन्ग हो गया। पूजा।
सर राज्य में अगर संवैधानिक तंत्र विफल हो जाए तो लगता है।
हम्म, that is correct. Failure of constitutional machinery in state, that is correct exactly. तो ये आ, मेरा अगला क्वेश्चन ये है कि कौन, किसको पता चलता है कि राज्य में संवैधानिक तंत्र विफल हो गया है? हम्म, पूजा ही बोलिए।
सर गवर्नर।
गवर्नर, ठीक, सही है। गवर्नर एक आ, एक लेटर भेजता है सेंटर को कि there is failure of constitutional machinery in in this state. तो ये जो होता है, क्या हमको ये जानना ये है कि क्या बिना गवर्नर के रिपोर्ट के भी क्या प्रेसिडेंट रूल लगाया जा सकता है?
ममता बोलिए। हाथ उठा रहा है क्या लगता है? हम्म, कोई नहीं बता रहा। ठीक है, हम बता रहे हैं, yes it is possible. Constitution में लिखा हुआ है कि ऑन रिपोर्ट ऑफ गवर्नर और अदरवाइज, यानी कि प्रेसिडेंट जो है वो उसको पावर फिर भी है कि वो प्रेसिडेंट रूल डिक्लेयर कर सके, जिसको बोलते हैं failure of constitutional machinery of that state. एक मजेदार केस आया हुआ है, इसको जरूर पढ़िएगा। मजेदार केस ये है कि Andhra Pradesh की हाई कोर्ट एक अपने हाथ में सुओ मोटो केस ली है, सुओ मोटो कि क्या, और राज्य के काउंसिल को बुलाई है वहां पे कि क्या, ध्यान से समझिएगा, कि क्या Andhra Pradesh में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो गया है। ठीक, रिपीट कर रहे हैं, Andhra Pradesh की कोर्ट, हाई कोर्ट एक केस ली है, उस केस में वो स्टेट का काउंसिल को बुलाई है और काउंसिल को बुला करके इस बात पर फैसला करने के लिए कहा गया है, मतलब उसका एजेंडा है कि क्या स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी फेल हो गया है। अब आप लोगों से हम डिस्कस करना चाह रहे हैं, आप लोगों का क्या कमेंट है इस बारे में? पूजा बोलिए, बाकी लोग जो नहीं बोल रहे हैं सुनिएगा बहुत ध्यान से, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हाँ बोलिए।
सर ये तो फिर जुडिशियल एक्टिविज्म में आ जाएगा ना सर, ये तो मतलब जुडिशरी का काम नहीं है।
अच्छा ठीक, आरती से भी थोड़ा बात कर ही लेते हैं। आरती क्या बोल रही है?
हम भी वही बोलना चाहते थे कि जुडिशियल एक्टिविज्म ये दिखाता है और एग्जीक्यूटिव का जो काम है वो एग्जीक्यूटिव को ही करना चाहिए और जो जुडिशरी का काम है वो जुडिशरी को करना चाहिए।
हाँ, दोनों का आंसर सही है। Yes, it is judicial activism. Constitution में कोई पावर जजेज को नहीं है कि वो डिक्लेयर कर सके कि किस स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर हो गया। अगर फेलियर होता है तो वो बाद में जजमेंट कर सकते हैं कि फेलियर हुआ था कि नहीं हुआ था, रिपोर्ट जो था गवर्नर का वो मैलाफाइड था कि नहीं था, लेकिन वो इनिशियल स्टेज में उनको कोई पावर नहीं है और वो ये केस लिए। फाइनली ऐसा हुआ कि आ, शुक्र है कि ये ये मामला जो गया वो हाई कोर्ट में गया, सॉरी Supreme Court में गया, और Supreme Court बड़े दुख के साथ बोली कि we are very disturbed by this case. ठीक, इस केस को स्टे कर दिया गया है और बाद का कुछ न्यूज है कि शायद वहाँ का सीजे को ट्रांसफर भी कर दिया गया है, जहाँ तक हम बाद का न्यूज पढ़े हैं। तो ये एक देखिए बुरा हाल है कुल मिलाकर के सिस्टम का। हमारा सिस्टम जो है वो बुरा हाल इस सेंस में है कि एक तरफ में हमारे सीएम जो है Andhra Pradesh के, वो लिखते हैं Supreme Court को कि यहाँ के जजेज जो हैं वो मेरे सरकार के पीछे पड़े हुए हैं, और जजेज एक नया केस ले लेते हैं कि इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर है। मतलब एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी का जो ये झगड़ा है ये बड़ा बहुत लो लेवल में जा रहा है, और हमारे इंस्टीट्यूशन पे लोगों का जो भरोसा है हमारे देश का, ये बहुत इससे असर पड़ेगा। ये बहुत खतरनाक केस रहा कुल मिलाकर के। ये पढ़िएगा, बहुत ध्यान से पढ़िएगा, समझ समझ के पढ़िएगा कि this is against separation of power. Executive, judiciary and legislature are all separate and they they must not intervene in each other's rule. तो ये जो है ये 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 बहुत ही uh, खराब बात हुआ है। आगे बढ़ते हम लोग। uh, काफिल खां को तो आप लोग जानते ही हैं। तो काफिल खां जो है वो आ, ये केस जो होता है, ये सब केस ऐसे है। एक्चुअली हम बार बार इस बात को बोलते हैं कि जब से व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी का जन्म हुआ है तब से कुछ बातों को समझाना पढ़ाना काफ़ी डिफिकल्ट है। तो है ये काफिल खां जो है ये एनटीसीए में स्टेटमेंट देने के कारण योगी आदित्यनाथ की सरकार इनको जेल में बंद कर दी थी, बेल मिला, नया केस लगा करके फिर बंद कर दिए थे। बाद में High Court का इनको बोली छोड़ दी, बोली कि इनका तो स्टेटमेंट में कुछ भी ऐसा नहीं है जैसा वायलेंस होगा। तो यूपी सरकार Supreme Court गई और Supreme Court फाइनली इस केस को लेने से मना कर दी। काफिल खां का काफिल खां बाहर के बाहर रह गए, लेकिन बोलते समय ये भी बोली, चूंकि बेल था मतलब High Court के तरफ से, कि High Court बोली थी कि इनके खिलाफ ये तो कुछ बोले ही नहीं है, तो ये भी बोल दी Supreme Court कि वो जो High Court बोली है कि कुछ बोले ही नहीं है उसको भूला जाए और केस जैसे वैसे चलेगा, बट हम लोग आगे केस नहीं लेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये न्यूज आप लोग पढ़िएगा, ये दो न्यूज एक तरह का ही है। एल्गार परिषद का एक केस है, उसमें कई सारे जो इंटेलेक्चुअल्स है, गौतम नौलखा और वरवरा राव और यहाँ पे स्टेन स्वामी, ये सारे के सारे लोगों को यूएपीए लगा करके जेल में रखा गया है। किसी को पार्किंसन है, कोई चल नहीं सकता, और उन लोगों के साथ इवन जो बेसिक ह्यूमन नीड्स हैं, स्ट्रॉ एंड सिपर, ये सब भी नहीं प्रोवाइड किया गया। तो उस पर भी एक न्यूज है, हम डिस्कस कर चुके हैं सब बात को, तो हम अभी आगे बढ़ते हैं।
अब बात ये है अगला कि एक और न्यूज ये है कि आपको पता है भारतमाला परियोजना, तो भारतमाला परियोजना में जो कोस्टल एरिया है उसमें रोडों का जाल बिछाना था। तो चेन्नई से सलेम का रूट है ये, Chennai Krishnagiri and Salem national highway. ये जो रूट है आ, इस रूट पे जो रोड बना है, इसको पीछे समझा दे रहे हैं। इस रोड यहाँ पर क्या है, पहले, पहले आप लोग से क्वेश्चन पूछेंगे। मेरा क्वेश्चन ये है कि this is green field project. पहला तो यही बात रहा, this is green field project. तो आप लोग कोई बता सकता है कि आ, ये ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट क्या होता है? अतुफा बोलिए,
सर किसी नए प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट करना।
नए प्रोजेक्ट से आप क्या समझ रही हैं?
अ, मतलब जैसे कि कोई प्रोजेक्ट शुरू होने वाला है उसमें इन्वेस्टमेंट करना ग्रीन फील्ड होगा। और अ, जैसे ब्राउन फील्ड होता है पहले से चल रहा है कोई कंपनी या फर्म उसमें इन्वेस्टमेंट करना वो ब्राउन फील्ड हो जाता है।
अच्छा, आकांक्षा से पूछ के फिर बात करेंगे। आकांक्षा, आकांक्षा, अच्छा, आकांक्षा का कुछ प्रॉब्लम है। आरती, आरती से बात कर ही लेते हैं। आरती क्या बोल रही है?
सर कोई प्रोजेक्ट अगर ग्राउंड जीरो से स्टार्ट करते हैं, उसमें इन्वेस्टमेंट से लेके हर कुछ अगर जीरो से स्टार्ट है, that is green field project.
हम्म। अच्छा, आप लोग दोनों का ही सही था। आकांक्षा से फिर एक बार अब क्या पूछे हम, आ, बाद में पूछेंगे। ये दोनों का ही बात सही है। न्यू प्रोजेक्ट होने चाहिए, उस जगह पे पहले से इंडस्ट्री नहीं होनी चाहिए, that is green field. और वो उसी इंडस्ट्री में एक्सपेंशन करते हैं किसी में तो फिर बोलते हैं ब्राउन फील्ड। तो ये ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट था, first of all green field project था। तो ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट था और ये एक नेशनल, एक नेशनल पार्क से होकर के भी ये गुजरता है। तो हुआ क्या कि सरकार जमीन को नोटिफाई की। जब सरकार जमीन को नोटिफाई की तो वहां हाईकोर्ट में केस गया। हाईकोर्ट बोली कि पहले क्लियरेंस लीजिए, नोटिफिकेशन के पहले क्लियरेंस लीजिए। एक दो तरह का बात बोला गया था केस में, जरा ध्यान से समझिएगा। केस में बोला गया था एक बात कि क्लियरेंस जो है, मतलब जो लोग हाईकोर्ट गए थे वो क्या दलील दिए थे कि आ, कोई प्रोजेक्ट को नोटिफाई करने से पहले जमीन को पहले क्लियरेंस लेना जरूरी है हाई कोर्ट को। दूसरा क्या बोले थे कि सेंट्रल गवर्नमेंट केवल प्री एग्जिस्टिंग रोड्स को ही नेशनल हाईवे डिक्लेयर कर सकती है, ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट को नेशनल हाईवे डिक्लेयर नहीं कर सकती है। यानी कोई स्ट्राइप ऑफ लैंड को नहीं बोल सकती कि this is, uh, this is, uh, national highway, नहीं, वो पुराना रोड होना चाहिए। दो बातें हाई कोर्ट को समझाया गया। हाई कोर्ट बोली कि यस, ये जो है उस बारे में कोई डिसीजन नहीं दी, बट ये डिसीजन दी कि पहले क्लियरेंस लीजिए, तो ये प्रोजेक्ट जो था ये रुक गया, क्लियरेंस पहले लेने का बात था। ए, तो फिर क्या हुआ, हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट गई, अ, Supreme Court, Supreme Court नया फैसला दिया, सुन लीजिए। Supreme Court का कहना है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई भी बैरियर नहीं है, कोई भी उसको रोक नहीं है लॉ के हिसाब से कि वो किसी लैंड, किसी पीस ऑफ लैंड को नेशनल हाईवे घोषित कर सके। यानी कि फैसला जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के फेवर में गया है कि वो किसी भी जमीन को वो घोषित कर सकती है कि दिस इज नेशनल हाईवे। एक सेंटर के अगेंस्ट, सेंटर के फेवर में गया, दूसरा भी सेंटर के फेवर में गया। वो बोल रही है Supreme Court कि नोटिफिकेशन जो है वो दिया जा सकता है विदाउट इन्वायरमेंटल क्लियरेंस, नोटिफिकेशन दिया जा सकता है नॉट, लेकिन कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो जो शुरू होगा वो क्लियरेंस के बाद ही शुरू होगा। तो एक तरह से देखा जाए तो दोनों ही मुद्दों पे सेंट्रल गवर्नमेंट का जीत हुआ है। तो इसमें कुछ कमेंट भी है, वो ही बता दे रहे हैं। ये जो राइटर है, दो तीन राइटर का था इसमें, उसमें जो मिला करके हम बनाए हैं, तो वो राइटर बोल रहा है कि होता क्या है कि अगर, आ, अगर हम लोग प्रोजेक्ट को बिना क्लियरेंस के गो अहेड दे देते हैं इवन नोटिफिकेशन का, तो बात यह होता है कि प्रोजेक्ट कुछ ऐसा जगह तक पहुंच जाता है, उस पॉइंट तक, जिसके बाद अगर कोर्ट में उसको रुकवाने का भी कोशिश किया जाए तो प्रोजेक्ट रुक नहीं सकता। इसीलिए इनिशियल स्टेज में ही अगर उसको क्लियरेंस लेना वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो एक कह रहा है कि जहां इकोलॉजी का बात हो, यहाँ तो नेशनल पार्क से होकर के गुजर रहा है, जहाँ इकोलॉजी का बात हो या फिर और भी बहुत सारे सर्वे करते हैं, इसको बोलते हैं environmental impact assessment. Environmental impact assessment का मतलब होता है कि वहाँ के लोकल लोगों पर क्या असर पड़ेगा, वहाँ का इकोनॉमी पे क्या असर पड़ेगा, बहुत कुछ देखते हैं। तो वो जो सारे के सारे प्रोसेस है पहले कर ली जानी चाहिए, नहीं तो पहले ही नोटिफाई अगर कर देंगे तो जो, जो मार्किंग वगैरह अगर भी अगर हो जाए कि यहाँ से बनेगा तो यहाँ से पॉइंट ऑफ नो रिटर्न हो सकता है कि इसके बाद अगर कोर्ट चाह भी लेके इसको रोक दे तो वो कई बार इसलिए क्योंकि आगे बात बढ़, जिसको बोलते हैं फेट अकम्पली, तो फेट अकम्पलाई हो चुका है तो वो वापस नहीं लौट सकते। बाकी आप लोग पढ़िएगा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट। मुद्दा क्या है? आ, मुद्दा यहाँ भी वही झगड़ा है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक। तो मुद्दा यह है कि ये अर्नब गोस्वामी का आपको कहानी याद होगा, किसी को याद है क्या कहानी अर्नब गोस्वामी का कि क्या था, कैसे कैसे हुआ, फिर क्या हुआ, ये सब कुछ भी? अच्छा अनिमेश बोलिए।
कोई इंटीरियर डिजाइनर था, उसको वो पेमेंट नहीं किया उसके चल
अच्छा, इस कहानी को छोड़ करके क्या कोई और भी कहानी है हमारे पास?
सुशांत सिंह वाला सर।
नहीं, सुशांत सिंह को भी छोड़ देते हैं, कुछ और है जिसको लेकर के ये Supreme Court गया था और देखा जाए तो वो देख, हम थोड़ा हिंट दे रहे हैं, ये, ये सीएम से रिलेटेड है, महाराष्ट्र का सीएम से। आप लोग को याद नहीं है तो इंटरव्यू वाले लोग तो और भी मतलब सहम जाइए थोड़ा। मुद्दा ये था, सुन लीजिएगा, मुद्दा ये था ना कि अर्नब गोस्वामी दिन रात, एक तरह से दिन रात वो रिपब्लिक टीवी पर चिल्लाता था, उद्धव बोल उद्धव। हाँ आप, हाँ ममता बोलिए।
सर वही बोलने वाले थे कि उधर तो कुछ कुछ बोलता रहता था।
हम्म।
बस इतना ही याद है।
<laughs> ये क्या याद रहा। अच्छा, तो वो जो था वो इस तरह से, तो बाद में उद्धव बो, बोलिए उद्धव जी, इस तरह से, तो बोलिए उद्धव जी, ये मतलब बहुत अजीब सा ड्रामा था ये, कह रहे नहीं भाई। तो ये जो हुआ ये आ, इसको महाराष्ट्र की जो आ, महाराष्ट्र का जो State Legislature है, इसको वो लिया as a contempt of house, ठीक। तो ये जो है ये कंटेम्प्ट ऑफ हाउस, एक मिनट, हाँ, लेजिस्लेटिव काउंसिल जो है वो लेजिस्लेटिव काउंसिल वहां का इसको लिया कि this is contempt of house, और कंटेम्प्ट ऑफ हाउस प्रोसीडिंग्स में अर्नब गोस्वामी को नोटिस किया। तो आप लोग बताइए कि अर्नब गोस्वामी फिर क्या किया? अर्नब गोस्वामी को नोटिस किया कि आप जो है ये कंटेम्प्ट किए हैं, तो अर्नब गोस्वामी क्या किया? अच्छा, आप लोगों को याद नहीं है, बता रहे हैं। ये जो है अर्नब गोस्वामी कोर्ट गया, कोर्ट में क्या हुआ?
कोर्ट चला गया। वहां पे इसको बोला गया आपको जरूरत नहीं, इसको नहीं मतलब हाउस को बोला गया कि आपको इसको बुलाने की जरूरत नहीं है, और वहां पे मामला खत्म हो गया था। तो फिर हाउस इसको फिर से बुलाई, कुछ धमकी टाइप का देके।
नहीं, मुद्दा ये था कि जब ये कोर्ट गया तो कोर्ट गया तो आ, कोर्ट जाने के बाद इसको लेजिस्लेटिव काउंसिल का सेक्रेटरिएट से एक लेटर आया कि आ, आप आ, आ, आप बिना स्पीकर का परमिशन के कोर्ट कैसे चलेगा। ये था मुद्दा, आप बिना स्पीकर के परमिशन कोर्ट कैसे चलेगा। और ये जो पर्टिकुलर लेटर था, इस लेटर को Supreme Court बहुत ही सीरियसली ली कि दिस इज, मतलब एक तरह से देखा जाए तो Supreme Court को जाने का हक सबको है, एक तरह से देखा जाए तो। तो Supreme Court अगर कोई पहुंच रहा है तो आप उसको धमका कैसे सकते हैं? ये जो है Supreme Court इस बात को लेकर के बहुत ही सीरियस हो गई। उसको अरेस्ट से रिलीफ दी कि अरेस्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि ये पावर हाउस को होता है, ठीक, हाउस का जो प्रिविलेज है ये पावर होता है कि अगर उसको कोई हाउस को अगर कंटेम्प्ट करता है। एक एक मिनट हम ये ऑफ करके आप लोग थोड़ा सा वेट कीजिए, हम देखते हैं क्या है।
हाँ, आगे बात करें तो बात ये कर रहे थे कि आ, Supreme Court में ये गया, Supreme Court जो थी वो अरेस्ट से इसको बचाई भी और साथ में बोली कि हाउस को कि हाउस ऐसा लेटर कैसे लिखा। तो हाउस का जो सेक्रेटरी है, मतलब legislative secretariat deputy secretary Vilas Athawale को Supreme Court बुलाया गया जवाब देने के लिए कि आप ये कैसे, मतलब किसी को अगर कोर्ट जाता है तो आप कैसे उसको लेटर दे सकते हैं। समझिएगा बात को। अथावले Supreme Court गया, Supreme Court जाकर के वो माफी मांग लिया कि I am sorry but मेरा जो, हम जो वही कर रहे थे जो हमको स्पीकर बोला, ठीक। तब Supreme Court जो है उसका कहना था कि इसका मतलब कि स्पीकर से बात करना जरूरी है। तो स्पीकर को नोटिस किया कि अब आप सॉरी कि लगता है Supreme Court का कहना था कि ठीक है हम लोग लगता है स्पीकर से बात करना पड़ेगा। अब क्या है, यहां तक आप लोग मुद्दा समझ गए। मुद्दा क्या था, रिपीट कर रहे हैं इंटरव्यू वाले लोग, थोड़ा अलर्ट ही रहिएगा। बाई चांस, हालांकि हमको नहीं लगता कि क्वेश्चन बन रहा है, लेकिन एनीवे बात कहीं निकल जाए, कहीं से कहीं हो जाए। तो बात ये था कि ये मुद्दा जो है वो आ, क्या मुद्दा था? मुद्दा था प्रिविलेजेस का, contempt of house, contempt of house, contempt of house. लेकिन हाउस धमका रहा है कि Supreme Court मत जाओ। तो अभी Maharashtra Legislature एक रेजोल्यूशन पास किया है कि there is separation of power between judiciary, executive and legislature. हमारा अपना पावर है, आपका अपना पावर है। हम कंटेम्प्ट प्रोसीडिंग्स में हम ही सुप्रीम हैं और इसलिए हम Supreme Court के किसी भी नोटिस का जवाब नहीं देंगे। यानी कि इसका मतलब यह है कि अगर स्पीकर को Supreme Court बुलाती है तो स्पीकर नहीं जाएगा। ये हुआ कुल मिलाकर के बात कि आ, इनका कहना है कि कॉन्स्टिट्यूशन हमें पावर देता है कि आ, हम कुछ भी करें, हम कोर्ट के लिए उत्तरदायी नहीं होते हैं, मतलब हाउस के अंदर अगर कुछ भी करे तो, और रिपोर्ट वगैरह को भी लेकर के। तो ठीक है, shall not be jurisdiction of any court. तो वो संविधान का बात उठा रहे हैं। तो अब क्या होगा वो तो हम बाद में देखेंगे हम लोग, लेकिन फिलहाल अगर Supreme Court जिद करती है तो ये फिर एक प्रॉब्लम क्रिएट होने वाला है। आगे बढ़ते हैं। किसी को कुछ इस आर्टिकल में बोलना है, कोई क्वेश्चन या अभी तक? ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो तमिलनाडु जो है वो आ, इस साल कास्ट सेंसस जो है वो कराना चाह रहा है कि तमिलनाडु में कितने कास्ट हैं। तो हमारे देश में जो लास्ट कास्ट सेंसस हुआ था दैट वाज इन 1931। 1931 में कास्ट सेंसस हुआ था लास्ट, उसके बाद से कास्ट सेंसस नहीं हुआ है। 41 में तो वार भी चल रहा था। तो एससी और एसटी को रिकॉर्ड किया जाता है, लेकिन ओबीसी को रिकॉर्ड नहीं किया जाता। ओबीसी का रिकॉर्ड हुआ था इन 2011 का सेंसस में, उसको बोला गया था socio economic census, socio economic census, socio economic caste census, लेकिन सरकार इस डेटा को पब्लिक नहीं की है। सरकार को ही पता है कि कौन सी जाति कितनी है, कहाँ है, लेकिन ये पब्लिक डोमेन में नहीं है। तो तमिलनाडु इसको कराना चाह रहा है। तो कास्ट सेंसस से फायदा क्या है? फायदा ये है कि क्वांटिफाइबल डेटा मिलेंगे कि किस स्टेट में कितने कास्ट है, उनका इकोनॉमिक कंडीशन कैसा है, रिजर्वेशन दिया जाए कि नहीं दिया जाए। लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है ना कि ये डेटा अगर मन मुताबिक नहीं हुआ कुछ कास्ट का, तो ये पैंडोरा बॉक्स फिर खुलता है। क्योंकि कुछ कास्ट को सोचिए कि आ, सोचा गया है कि न्यूमेरिकली काफ़ी स्ट्रांग है और वो काफ़ी ज़्यादा नौकरियों में भी काफ़ी सीट ले ले रहे हैं, लेकिन बाद में पता चलता है कि उनका परसेंटेज जो है जॉब में काफ़ी बढ़ गया है रिलेटिव टू देयर पॉपुलेशन। तो ये ये पैंडोरा बॉक्स होता है। तो सरकारें जनरली इसको रिवील करने से रुकती हैं। तो खैर तमिलनाडु इसको करवा रहा है, तमिलनाडु रिजर्वेशन भी काफ़ी है, Supreme Court में केस भी है, तो वो प्रेजेंट कर पाएगी कि हमारे यहाँ पर रिजर्वेशन इतना है तो क्यों है इस सेंसस से। आगे बढ़ते हैं हम लोग। रोशनी एक्ट तो आप लोगों को याद ही होगा। तो पूछते हैं एक दो क्वेश्चन, हम एक क्वेश्चन तो पहले ही पूछ चुके हैं टेस्ट में। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि रोशनी एक्ट को लेकर के चार्जेज क्या थे कि ये रोशनी एक्ट इज बैड, क्यों?
खास करके अगर कोई हमको ये बता सके कि बीजेपी इसके पीछे पड़ी हुई थी इस एक्ट के, क्यों? अरे कोई नहीं बता रहा है। आप पूजा बोलिए।
सर तो वहाँ पे कट ऑफ डेट बढ़ाकर और बीजेपी अपने लोगों को वहाँ पर मतलब जमीन दे मतलब दिलवाने के लिए मतलब थी।
नहीं नहीं, बीजेपी इसको क्रिटिसाइज की थी इस एक्ट को। आप बीजेपी तो फेवर में कर दी ना, आप क्रिटिसाइज की थी क्यों कि ये एक्ट गड़बड़ एक्ट है।
हम्म।
अच्छा, कोई नहीं बोल रहा है। रोशनी एक्ट का जो प्रॉब्लम आया था, अच्छा इसमें कुछ हिंदू मुस्लिम एंगल है क्या? सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ रहा है, हिंदू मुस्लिम एंगल कहीं पर है क्या जिसको कि बीजेपी पॉइंट आउट की थी कि हाँ हिंदू मुस्लिम एंगल है इसमें? आरती बोलिए।
वो तो लैंड ओनरशिप से रिलेटेड था ना कि वहाँ के जो
हाँ, लेकिन इसको हिंदू मुस्लिम एंगल देखा गया, वो हम बोल रहे हैं कि इसमें जो हमारी बीजेपी है खास करके वो हिंदू मुस्लिम एंगल देख ली थी, वो क्या एंगल?
सर वो इसलिए देख रही थी क्योंकि वो जो कश्मीरी पंडित है वो तो वहाँ से चले गए थे, तो जो वहाँ पे मुस्लिम्स है उनको ही देने के लिए बना, इस हिसाब से वो देख रही होगी।
नहीं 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 नहीं, वो एंगल नहीं है, थोड़ा सा और सोचना पड़ेगा। अच्छा, आप लोगों को याद नहीं है, बता रहे। बात यह है ना कि इसमें आपको पता है कि सरकारी जमीन को अगर कोई इंक्रोच कर लिया है, काफी दिनों से उसको इंक्रोच करके रखा है, तो उसे पैसा लेकर के उसको रेगुलराइज किया जा रहा था। बीजेपी का कहना था कि इसमें जम्मू में एरिया में जो सरकारी जमीन है उसको जो मुस्लिम कैप्चर करके रखे हुए हैं उन लोगों को जमीन मिल जाएगा जम्मू रीजन में, जो कि हिंदू मेजोरिटी रीजन है, वो वहाँ पे वो उनको रेगुलराइज हो जाएगा, उनको जमीन मिल जाएगा। तो बीजेपी के हिसाब से the government was trying to change demography of Jammu, ये बीजेपी का चार्ज था। खैर हुआ क्या, हुआ कि हाईकोर्ट जो है, ये हाईकोर्ट तो इस पूरा का पूरा एक्ट को ही अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दी, ठीक, तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया। तो इसमें अब आप लोग से सीधा सीधा क्वेश्चन पूछ रहे हैं, हाथ उठाइएगा, इसमें बीजेपी को खुश होना चाहिए था, दुखी होना चाहिए था? इस पर्टिकुलर हाई कोर्ट बोली कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। बड़ा आसान क्वेश्चन पूछे हैं, देखते हैं अब हाथ ही देख लेते हैं कि कितना हाथ उठ रहा है। अभी भी तीन।
अच्छा अनिमेश बोलिए।
खुश होगी सर।
नेचुरली आज आरोप लगाई है तो जब ये इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोल दिया गया है, उसके अगेंस्ट में सीबीआई इंक्वायरी होगा, तो बीजेपी का तो खुशी हो गया कि हो गया, आप जो मुस्लिम जम्मू में आके बसे थे तो गए। लेकिन मजेदार बात है कि यही बीजेपी जो इतना हल्ला मचा रही थी वो हाई कोर्ट में वापस गई है कि अरे इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्यों घोषित किया, इसमें थोड़ा सा अच्छा उसमें बोली थी कि लैंड जिहाद हो रहा है, कि नया नया नैरेटिव है ये, तो ये जो है वो, वो, वो जाके बीजेपी मतलब बीजेपी गई है कि जो कॉमन पीपल है उन, उनको दिया जाए जमीन और जो रिच और इन्फ्लुएंशियल है उनको नहीं दिया जाए। यानी कि सारा का सारा जब पूरा का पूरा बेनिफिशियरी इनको दिख रहा है, इस मतलब हमारे पॉलिटिशियंस को कि कौन कौन से बेनिफिशियरी हैं जिनके हाथ से जमीन गया क्योंकि अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया, तो बीजेपी गई है कि इसमें थोड़ा देखिए कि किसको किसको कॉमन पीपल को लेने दीजिए और हाँ रिच और इन्फ्लुएंशियल को हटा दीजिए। तो इसका मतलब है कि जहां तक मतलब वहां पे लाइन खींचेंगे जहां पर कि अपना फायदा होगा, ठीक। तो ये, ये, ये जो पर्टिकुलर चीज है ये this will be against rule of law. खैर कि आप इसमें से मतलब इलीगल चीज को रेगुलाइज कर रहे हैं, फिर उसमें गरीब और अमीर देख रहे हैं, ये तो कोई, कोई पॉलिसी था नहीं तो रेगुलराइज करते हैं। तो खैर तो ये हाल वहां पे अभी हुआ है। आगे बढ़ते हैं, this is also very good news और इसको डिस्कशन करते हैं, लेकिन करेंगे तो यही बात है कि इसमें संभल संभल के करना पड़ता है। तो ठीक है, पूजा क्या बोल रही है?
सर तो किस आधार पर ये असंवैधानिक घोषित की है?
मतलब ये जो इक्वालिटी है वो इक्वालिटी की हर किसी को बराबर ट्रीट करते हैं। अब यहाँ पे क्या है ना कि आप बोल ही सकती है कि हर कोई को बराबर तो ट्रीट नहीं भी कर सकते हैं, क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, बट एक्चुअली ये एक, एक इलीगल एक्ट था जिसको आप लीगल कर रहे हैं। अगर उसमें आ, आप डिस्क्रिमिनेट करेंगे कि ये इलीगल एक्ट अगर कोई दूसरा किया तो ठीक है और ये मतलब और कुछ, कुछ लोग किए तो गलत है, तो ये आ, मतलब बहुत इलॉजिकल जैसा काम है, क्योंकि काम तो पहले ही पॉइंट पे इलीगल था, लॉ तोड़ने को आप रेगुलराइज कर रहे हैं, तो उसमें कैसे आप भेदभाव करेंगे? यहाँ पर तो कोई पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन नहीं है ना कि लैंड एलोकेट कर रहे हैं तो गरीब को दे सकते हैं आप, लेकिन ये तो इलीगल एक्ट था। तो ये उस हिसाब से ये राइटर को जैसा बोल रहा है कि this will be arbitrary and discriminatory and bad in law.
ठीक, आगे बढ़ते हैं हम लोग।
सर
हाँ बोलिए।
यहाँ तो इक्विटी को ज़्यादा मान्यता दिया जा रहा है ना।
लेकिन बात यह है ना कि यहाँ पे इलीगलिटी है सबसे पहले, सबसे पहले इक्विटी, और जो आप जो जिस तरह से सोच रहे हैं वो इक्विटी इस सेंस में हो सकता था कि पीस ऑफ लैंड है, पीस ऑफ लैंड है और आप एक पॉलिसी बना दी कि गरीबों को मिलेगा, वो ठीक है, but it was illegal act. तो इलीगल एक्ट में आप किसी को पनिश कर रहे हैं देखा जाए तो, और किसी को रिवार्ड कर रहे हैं, ये थोड़ा अलग टाइप का दिख रहा है। यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉलिसी नहीं था, इलीगल एक्ट था। चलिए आगे बढ़ते हैं जी। जैसे कि क्रिमिनल लॉ होते हैं तो ये, अ, मतलब एक को आप खाली भी तो करवा रहे हैं ना, ऑलरेडी उसको कैप्चर में है। अच्छा, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब अगला जो न्यूज है, अ, इंटरव्यू में अगर आ जाए तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा, तो बड़ा सोच समझ के इस ये सब में बोलना पड़ेगा। बात यह है कि कर्नाटक एक न्यू स्लॉटर लॉ बनाया हुआ है। ऐसे स्लॉटर लॉ और भी राज्यों में हैं, अ, दिखा दे रहे हैं, यूपी में है, गुजरात में है, हरियाणा में है, पंजाब में है, Andhra Pradesh में है। ठीक, क्या लॉ है? सिंपल कि गाय को नहीं मारा जा सकता, एंटी स्लॉटर लॉ है। दैट इज जब तक कि ये थर्टीन इयर्स के ना हो जाए। ध्यान से समझा रहे हैं, हमको नहीं लगता कि हम फार्मर्स बिल तक पहुंच पाएंगे आज, तो ठीक है इसी को कवर कर लेते हैं, कल फार्मर्स बिल कर लेंगे हम लोग। तो बात क्या बोल रहे थे कि थर्टीन इयर्स तक हो जाने के बाद ही स्लॉटरिंग किया जा सकता है। Karnataka prevention of slaughter preservation of cattle bill 2020। इसमें यूनिक क्या है? यूनिक ये है कि अभी तक जितने स्लॉटर लॉ है वो कैटल के लिए है। कैटल का मतलब जो गाय, बुलक, बुल, लेकिन इसमें बफेलो को भी ऐड किया है, दैट इज यूनिक। तो बफेलो को ऐड कर दिया है बोथ जेंडर, तो इसको फिर बोलेंगे एंटी बोवाइन स्लॉटर हो जाएगा ये, मतलब कि ये गाय भैंस दोनों को मिला करके बनाया हुआ है, तो ये जो हो गया बोवाइन हो जाएगा। तो India में जो बीफ जिसको बोलते हैं ना, वो भैंस का मांस होता है, और ये जहां तक हमको हिंदू धर्म का समझ है, ये पूज्य पशु नहीं है हिंदू धर्म के हिसाब से, गाय है। तो आप बोल सकते हैं यमराज का सवारी है, तो सवारी तो सभी है कहीं ना कहीं पे। तो खैर, तो ये आ, बात कर रहे थे कि एक एक पॉइंट, तो इसमें कुछ नाम वगैरह है वो सब पढ़ लीजिएगा आप लोग, कि बोस टाउरस जो है वो गाय का स्पीसीज का नाम होता है।
और बफेलो जो होते हैं वो बुबालस बुबालिस, ये स्पीसीज का है। तो पहले जो है वो वो टाउरस को ही रखा जाता था, लेकिन इसमें बुबालस बुबालिस को भी रखा हुआ है। ठीक, बाकी बातें तो जो है सो है। तो बात क्या है कि फाइन है fifty thousand to five lakh and jail भी है, दो तीन साल का हो गए, extending up to three to seven years. ठीक, कमेंटिंग इज डिफिकल्ट, थोड़ा बहुत बोल रहे हैं जो बोल रहे हैं, जो फैक्ट क्या है, फैक्ट क्या है कि जो गाय जनरली लोग पालते हैं सेवन टू एट इयर्स ओल्ड तक, ठीक, या मैक्सिमम टेन इयर्स, ये तीन साल जो है जो स्लॉटरिंग के लिए परमिशन दे रहा है, ये तीन साल मतलब इससे ज्यादा कोई शायद ही कोई ऐसा होगा जो किसी गाय को दस साल से ज्यादा रखना चाहता होगा। तो ये थ्री इयर्स जो है, ये जो हमारे फार्मर्स हैं उनके ऊपर में ये लोड जैसा हो सकता है। तो फिर फार्मर क्या करेगा? फार्मर जो होगा वो गाय को छोड़ देगा, गाय को छोड़ देगा and there will be stray cattles. अब कैटल्स जो हो गई स्ट्रे हो गई, क्योंकि आप लॉ बनाएंगे तो पुलिस पकड़े ना पकड़े, लेकिन जो काउ विजिलेंट्स हैं वो तो पकड़ ही लेंगे। तो वैसे स्टेट्स में जहां पर इस तरह का वॉलेंस है, लोग गाय का ट्रांसपोर्टेशन नहीं करते हैं, छोड़ देते हैं। तो छोड़ देते हैं तो गाय जो होंगी वो ग्रेजिंग करेंगी, तो नेचुरली रिसोर्सेज आर लिमिटेड, तो ये जो होगा दूसरे गाय को तो लेंगे ही लेंगे, साथ में फसलों को भी नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो जो हमारा किसान होगा वो किसान अक्सर ऐसा होगा कि इन गायों, इन स्ट्रे जो कैटल्स है, इनसे बचा बचने के लिए वो उसको एक्स्ट्रा मेहनत करना पड़ेगा। तो ये पॉलिसी अगर ये लाना ही है तो ये पॉलिसी तभी सक्सेसफुल हो सकती है या न्यूट्रल हो सकती है जबकि इसका जो जो ओल्ड कैटल है इसका देखभाल का व्यवस्था सरकार करे, तो अपना वैसे हाउसेज बनाए जहां उसका देखभाल करे, या फिर जो फार्मर है उसको कंपेंसेट किया जाए ताकि वो इसको वो पाले।
ठीक, तो अब देखते हैं कि क्या है आगे। आगे मुद्दा यह है कि मजेदार बात है कि बाकी जहां स्टेट्स में जहां गायों का वध प्रतिबंधित है लेकिन भैंस का नहीं है, तो वहां पर लगातार बफेलो का पॉपुलेशन बढ़ रहा है। ठीक, जहां पर गाय का स्लॉटरिंग इलीगल है वहां पर बफेलो का परसेंटेज बढ़ रहा है, जैसे यूपी, गुजरात, हरियाणा, पंजाब, Andhra Pradesh. आप लोग बता सकते हैं कि क्यों गाय का स्लॉटरिंग अगर कम है तो बफेलो का परसेंटेज क्यों बढ़ रहा है? ममता बोलिए।
अगर वो बढ़ेगा तो उन लोगों को स्लॉटरिंग करने के लिए तो कोई रोक टोक नहीं है, तो फिर मीट ज्यादा बिकेगा तो ट्रेडिंग भी ज्यादा होगा, फायदा भी ज्यादा होगा।
अच्छा, एक और अनिमेश से पूछते हैं। अनिमेश।
सर, अ, जब अ, जब बफेलो से काम पूरा कंप्लीट हो जाएगा फार्मर का तो वो किसी मीट प्रोड्यूसर को बेच देगा।
हम्म। हाँ, मतलब कि हमारा जो किसान है वो किसान इस बात से ज्यादा वरीड है कि इकोनॉमिक वैल्यू किस में ज्यादा है, तो उसको वो बफेलो का जो इकोनॉमिक वैल्यू है उसको वो ज्यादा दिख रहा है, इस कारण से। अच्छा, तो पहले क्या था कि यूपी में सबसे ज्यादा कैटल्स थे, सबसे ज्यादा। अभी कहाँ है? मजेदार बात है ये, वहां जहां पे स्लॉटरिंग परमिसिबल है, that is West Bengal. UP में कैटल कम हो गए जहां पर के स्लॉटरिंग नहीं हो सकता, और वेस्ट बंगाल में कैटल बढ़ गए हैं। तो आपको, आप बहुत आसानी से गेस कर सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो पढ़िएगा, और अभी ज़्यादा कमेंट नहीं करेंगे, जब क्लास खुलेगा तो ज़्यादा कमेंट करेंगे। आगे बढ़ते हैं। ये भी इंपॉर्टेंट है, इंटरव्यू वाले इस पर भी अलर्ट रहिए। अभी यूनियन कैबिनेट जो है वो हम फिर से इंटरव्यू वाले लोग याद दिला दे रहे हैं, पेपर, न्यूज़पेपर डेली पढ़ते रहिए इंटरव्यू का दिन तक, और preferably Indian Express, preferably not the Hindu. The Hindu UPSC के लिए ही ठीक है, इंटरव्यू के लिए इंडियन एक्सप्रेस ज़्यादा अच्छा काम करेगा। इंडियन एक्सप्रेस में जो एक्सप्लेन्ड वाला पार्ट होता है उसको पढ़ लीजिएगा। अच्छा, तो यूनियन कैबिनेट जो है एक पॉलिसी को अप्रूव की है, that is called PM-WANI. PM-WANI, PM WiFi access network interface. ये जो है ये गेम चेंजर हो सकता है टेलीफोनी में, टेलीकॉम सेक्टर में, इसमें होगा क्या, फ्यूचर कैसा दिख रहा है? फ्यूचर ऐसा दिख रहा है कि आपका हो सकता है अगला साल तक ये या इसी साल हो सकता है शुरू हो जाए कि आपका घर के पास में कोई पान वाला है, कोई किराना शॉप है, वहां पे आप जाएंगे और बोलेंगे कि हमको वाईफाई एक्सेस करना है। आपके, आपको बोलेगा एक ऐप डाउनलोड करने के लिए, आप ऐप डाउनलोड करेंगे, उसको कैश भी दे पाएंगे, उसको ऑनलाइन पेमेंट भी कर पाएंगे। अब क्या होगा, आप उसका वाईफाई से आप कनेक्टेड हो जाएंगे और उसका वाईफाई से ही नहीं, आप अगर कहीं मूव कर जाते हैं, थोड़ा इधर उधर भी चले जाते हैं, तो अगर जो अच्छा ये दुकान को क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे पीडीओ, पब्लिक डेटा ऑफिस। इसके लिए कोई लाइसेंस नहीं लेना होगा, कोई भी लाइसेंस। अगर हम चाहें तो जैसे dreamias को भी बना दे कि पब्लिक डेटा ऑफिस हो गया, तो ये पब्लिक डेटा ऑफिस हो गया, पब्लिक डेटा ऑफिस हो गया। अब उस आ, दूसरा पब्लिक डेटा ऑफिस में भी अगर हमको वाईफाई कनेक्शन मिलता है तो हम उस पर लॉगिन कर सकते हैं। पहला बार एक बार केवाईसी कराने के बाद, एक बार उस दुकान में कराने के बाद हम कहीं और भी गए और वहां भी अगर वानी कंप्लायंट अगर वाईफाई मिल रहा है तो वो उसको हम एक्सेस कर पाएंगे। तो है होगा क्या इससे? इससे क्या होगा कि आ, कहीं पर अगर सोचिए ये फाइबर बिछ बिछा हुआ है, तो फाइबर बिछा हुआ है तो वो लोग वहां से थोड़ा स्ट्रांग वाईफाई जो है वो प्रोड्यूस करके और वो आसपास 50 मीटर्स और ऐसे वो लोगों को डेटा दे सकते हैं। तो घर घर में फिर तार पहुंचाने की जरूरत नहीं पड़ेगा और लोग जो होगा वाईफाई को एक्सेस कर लेंगे। तो अभी हमारे एरिया में तो बीएसएनएल इस तरह का एक वाईफाई शुरू किया वहां से, उसका ऑफिस से, बट स्टिल हमारे यहाँ तक नहीं आ पा रहा है, लेकिन वो लगता है कुछ एरिया को कवर कर रहा है। तो हाँ, तो बात कर रहे थे कि कोई भी जहां पर ये नेटवर्क आएगा या 5G भी आ जाएगा तो भी हो जाएगा। 5G कहीं पर आया और वहां से उसको वाईफाई के थ्रू वो बैठ फैला दिया। खैर अब क्या होगा, एक
आपके वाईफाई नेटवर्क से जुड़ने में दिक्कत आ रही है। गूगल होम एप्लीकेशन में डिवाइस और फिर सेटअप में जाकर आप फिर से वाईफाई से जुड़ सकते हैं।
अच्छा ये एक प्रॉब्लम है इसका कि इसको ओके गूगल कहीं सुना ही पड़ेगा।
आपके वाईफाई नेटवर्क से जुड़ने में दिक्कत आ रही है।
देखिए
गूगल होम एप्लीकेशन में डिवाइस और फिर सेटअप में जाकर आप फिर से वाईफाई से जुड़ सकते हैं।
बहुत सेंसिटिव है। अच्छा खैर, तो ये जो है दूसरा एक प्लेयर बता दिया। दूसरा प्लेयर क्या है, पीडीओ है, पब्लिक डेटा ऑफिस एग्रीगेटर। ये क्या करेंगे, ये जो आईएसपीज होंगे, मतलब जियो या फिर एयरटेल या वोडा कोई भी हो या बीएसएनएल, इनसे ये डेटा खरीदेंगे। ये एग्रीगेटर है, समझ लीजिएगा, ये एग्रीगेटर है। तो यहाँ पे छोटे छोटे पान दुकान, किराना शॉप है सब, ये किससे कनेक्शन में रहेंगे? ये कनेक्शन में रहेंगे एक एग्रीगेटर से, जो इनका बिलिंग करेगा, कौन लॉगिन हुआ, कितना पैसा लगा, ये सब। एग्रीगेटर क्या, एग्रीगेटर कहाँ से डेटा लाया है? वो किसी आईएसपी से खरीदा है डेटा, ठीक। तो दो लेयर बता दिए, और एक और प्लेयर कौन सा है? वो ऐप प्रोवाइडर, जो इन लोगों को के लिए ऐप बनाएगा ताकि वो PM-WANI कंप्लाइंट नेटवर्क जो है उससे उसको वो ढूंढ सके, उससे लॉगिन कर सके। तो तीन लोग इसमें प्लेयर हैं। इसके अलावा सारा का सारा जो डेटा है वो एक रजिस्ट्री में मेंटेन किया जाएगा। पैसा का बता दिए, आप ऑनलाइन भी दे सकते हैं, ऑफलाइन भी दे सकते हैं, और बता ही दिए कि ये एक बार केवाईसी कराने के बाद आप उस एग्रीगेटर का इधर उधर भी कहीं रहेगा तो आप ले सकते हैं डेटा। तो ये एक बड़ा चेंज आ रहा है आने वाला टाइम में। प्रॉब्लम कहाँ पे है? सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी। तो ये तो प्रॉब्लम रहेगा, ये रहेगा। तो सिक्योरिटी प्राइवेसी का प्रॉब्लम है कि आप वाईफाई नेटवर्क में हैं और वो वाईफाई नेटवर्क ही इनसिक्योर है और आप बैंकिंग ट्रांजैक्शन कर दिए, तो हो सकता है कि, हालांकि इट इज़ क्वाइट डिफिकल्ट, आसान नहीं है, लेकिन फिर भी ये कहीं आपका डेटा लीक ना हो जाए। या फिर ऐसे भी बोल सकते हैं कि व्हाट्सएप इज इनक्रिप्टेड, तो तो चलिए आप लोगों से क्वेश्चन पूछते हैं। आप लोग telegram के थ्रू दो लोग बात कर रहे हैं और वाईफाई से कनेक्टेड है, दोनों के दोनों अपना अपना वाईफाई से, तो क्या आपका डेटा लीक हो सकता है?
वाईफाई प्रोटेक्टेड है क्या अनप्रोटेक्टेड सर?
नहीं, ये तो आपको पता ही नहीं है ना। हाँ अनिमेश बोलिए।
नहीं हो सकता है,
क्यों
क्योंकि मेरा पर्सनल वाईफाई तो मैं ही अकेले एक्सेस कर रहा हूँ, किसी और को एक्सेस दिया नहीं हूँ, और उसका वाईफाई का एक्सेस उसी के पास है।
नहीं? ये हम इसका बात कर रहे हैं, PM-WANI का बात कर रहे हैं।
PM-WANI का इसमें तो स्नो, स्नूपिंग करके तो कर ही सकता है कोई, अगर अनइनक्रिप्टेड हो।
हाँ। अच्छा, आरती क्या बोल रही है?
मेरे हिसाब से तो हो सकता है।
हम्म, telegram. अच्छा, आ, हम थोड़ा और बोलेंगे, लेकिन एक क्वेश्चन और पूछेंगे। चलिए एक और क्वेश्चन थोड़ा सा बदल दे रहे हैं, व्हाट्सएप के थ्रू कर रहे हैं, अब हो सकता है कि नहीं हो सकता है?
ममता बोलिए।
सर व्हाट्सएप में तो नहीं हो सकता कि वो एंड टू एंड है।
अच्छा, इन लोगों से ही पूछ लेते हैं। आरती,
सर मेरे को लगता है व्हाट्सएप में भी हो सकता है।
अनिमेश,
नहीं, जो मैम बोली एंड टू एंड एनक्रिप्टेड है वही, इसीलिए नहीं होगा।
व्हाट्सएप में नहीं होगा। व्हाट्सएप में आ, मतलब चांसेज आर वेरी वेरी बहुत स्लिम चांसेज है, न, नहीं होगा, क्योंकि वो सही है, वो एंड टू एंड इनक्रिप्टेड है। एक्चुअली telegram में जब हम बोल रहे थे तो telegram में हो जाएगा, क्योंकि telegram जो है ना, वो telegram का जो चैट होता है it is not end to end encrypted, एक बात। लेकिन अगर telegram में अगर आप सीक्रेट वाला का आप कर रहे हैं और सीक्रेट चैट, तो ये जो होगा ये इसका डिसिफर, डिसिफर होने का बहुत कम चांस है। आरती क्या बोल रही है?
सर वो मेरे को वो चाइना वाला इंसिडेंट याद आया जिसमें जो वो नोबेल प्राइज विनर था जिसके लिए कैंपेन चला था, तो सिंस चाइना सिर्फ फोटो नहीं ये कर पा रही थी तो उसने सिर्फ फोटो जो भी इमेज सेंड कर रहे थे उनके इमेज को सिर्फ हटा पा रही थी, लेकिन बाकी चीजें तो आई थिंक वो डिक्रिप्ट कर पा रही थी।
हम्म, हम्म। मतलब वो व्हाट्सएप के थ्रू हो रहा था।
ये तो हम श्योर नहीं है शायद।
व्हाट्सएप में बहुत मुश्किल है आरती, ये, अ, वन ट्वेंटी एट बिट का इंक्रिप्शन बहुत टफ है, उसको तोड़ना आसान नहीं।
तो सर न्यूज में जो चैट जो दिखाते हैं वो कैसे दिखाते हैं सर?
एक्चुअली, अ, ये जो को-, नहीं, ये जो न्यूज में जो चैट है ना, ये न्यूज में चैट है, ये तो कोई उसका स्क्रीनशॉट ले लेता है ना, अगर आपका फोन उसका कैप्चर में आ गया है।
तो जो डिलीटेड मैसेज जो रिकवर हो रहे हैं सर वो कैसे हो रहे हैं?
कौन सा डिलीटेड, मतलब किसमें से?
ये तो मीडिया में भी दिखाते हैं ना सर कि ये मैसेजेस डिलीट किए।
नहीं, आपका जो क्या है ना, आपका फोन का अगर एक्सेस किसी को मिल जाए तब तो डेटा निकल जाएगा। आपका फोन का एक्सेस मिल जाए, मतलब कहने का मतलब कि आपका फोन में जैसे वो ट्रोजन टाइप का था तब तो सारा का सारा डेटा वो निकल जाएगा बाहर। लेकिन यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे तो आपका फोन आपके हाथ में है और उसको जिसको बोलते हैं इवास्ट्रॉपिंग हो रहा है, इवास्ट्रॉपिंग और डेटा को वो जीरो वन जीरो वन का सीरीज को ले रहा है और ले करके उसको पढ़ने की कोशिश कर रहा है। तो वो, अ, थोड़ा याद और दिला रहे हैं कि आप याद कीजिए पिगेसस, तो पिगेसस क्या कर रहा था, पिगेसस हमारा फोन में जो वीडियो कॉल आ रहा था तो वीडियो कॉल के थ्रू, वो वीडियो कॉल के थ्रू ही वो उसमें एक, अ, वो डाल दे रहा था सॉफ्टवेयर। तो अगर आपका फोन में ही प्रॉब्लम आ जाए या, या उस पार्टी का, तब तो आप गए, लेकिन बीच में जो स्नूपिंग है ये, आ, इज़ ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल. हाँ दीपक क्या है?
हाँ सर, वो जो व्हाट्सएप वाला जो दीदी बोल रही थी वो लीक हो जा रहा था। एक्चुअली सर व्हाट्सएप में अगर ग्रुप मैसेज रहेगा तो वो लीक हो सकता है, और जैसे कि वो होता है ना कि बैकअप सपोर्ट, तो अगर बार बार बैकअप सपोर्ट देते रहेंगे ना तो उससे ना मतलब डिलीटेड मैसेज भी आ सकता है। और मेन चीज है कि ग्रुप में अगर मैसेज कर।
दोनों अलग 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 बातें हैं। ये जो डिलीटेड वाला जो आ, ये ये कर रहे हैं कि आपका जो डिलीटेड मैसेज है, एक्चुअली ये सब भी जो है ना, हम थोड़ा अलग एंगल में बात कर रहे हैं। अगर आपका जो चैट है वो चैट का आप अगर बैकअप रखे हुए हैं तो वो गूगल तो गूगल ड्राइव में ही जाता है, तो गूगल वाले लोग नहीं पढ़ सकते उसको। वो जब आपका फोन में वापस आएगा तभी आप पढ़ सकते हैं। तो आपका फोन मेन चीज हो जाता है। अब बात रहा ग्रुप चैट का, तो ये हमको देखना पड़ेगा ग्रुप चैट जो होता है वो 128 इनक्रिप्टेड है कि नहीं, हमको नहीं लगता है होता होगा। तो ठीक है, ग्रुप चैट तो वो ऐसे भी पब्लिक है, लेकिन ये स्नूपिंग जो है वो it is next to impossible for WhatsApp, ये 128 का इंक्रिप्शन। लेकिन हम telegram में बात करते हैं, telegram में अगर आप सीक्रेट चैट करेंगे तो उसका भी नहीं होगा, लेकिन अगर जनरल चैट कर रहे हैं तो वो, वो पढ़ लिया जाएगा। तो ये, ये जो है एक्चुअली हम वाईफाई की जब बात करते हैं, इट इज इवास ड्रॉपिंग। यहाँ पे ये वाई वाईफाई जो प्रोवाइडर है आपका डेटा यहाँ से जा करके यहाँ आ रहा है, तो यहाँ पर उसको पढ़ना इट इज इम्पॉसिबल. हाँ, यहाँ से यहाँ पहुंच गया, आपका फोन में कैप्चर आ गया तो आ गया। तो अब क्या आप डिलीटेड वाला क्या बोल रही थी आरती कि डिलीटेड मैसेज का कि, कौन सा डिलीटेड मैसेज?
सर हम तो अब पता नहीं, ये मीडिया पे भी ट्रस्ट करके बात जो बोले वो गलती बोले होंगे। उसमें दिखा रहा था कि कुछ डिलीटेड मैसेज थे जो रिकवर कर लिए गए, तो वो ही हमको समझ में नहीं आया कि वो रिकवर अगर हो रहे।
हाँ अच्छा, थोड़ा सा और देखते हैं हम। एक्चुअली इसमें जो है ना, चाइना में, चाइना में चलता है वी चैट। तो चाइना वाला तो वो अगर चाइना का पर्टिकुलर बात करेगी तो चाइना में तो सरकार मैसेज को ब्लॉक कर देती है। मतलब अगर उसका अगर चाइना में किसी ऐप के थ्रू अगर बात कर रहे हैं तो आपका बात जाएगा ही नहीं। अगर उसमें जैसे वो बीच में याद होगा वो जो कार्टून था, उसका बन रहा था, हमको तो याद नहीं रहता है, कॉमिक्स वाला कार्टून था वो लोग,
Winnie the Pooh.
हाँ था ना, क्या क्या फिर से बोलिए।
Winnie the Pooh sir.
हाँ विनी द पू। तो वो जो है वो तो वो खाली लिखा हुआ रह रहा था तो आगे नहीं बढ़ रहा था चाइना में। तो चाइना का तो बात अलग है। दूसरा बात रहा ना कि जो रिकवरी का बात है, ये एप्पल वाला बात हम बता दे रहे जो हम पहले एक बार पढ़ाए थे कि एप्पल का जो पासवर्ड है, एप्पल का पासवर्ड अगर है तो एप्पल में वो आपके फोन के अंदर में तो आपका डेटा है ही है, लेकिन एप्पल का पासवर्ड जो है वो क्रैक करने का एक मुद्दा था कि उसका उसको फोन को क्रैक करना था। तो एप्पल यूएसए में जो है ये गवर्नमेंट बोली कि इसको, इसका क्रैक करवाओ, तो एप्पल मना कर दिया। तो फिर यूएस गवर्नमेंट जो थी वो सुपर कंप्यूटर लगा करके जैसे भी वो फिर उसको क्रैक की थी। तो क्रैक की थी तो आपको तो बता ही दिए, हम उस दिन बताए थे इंटरव्यू में कि उस क्रैकिंग को क्या बोलते हैं। क्रैक हुआ था लेकिन तो वो क्रैकिंग अलग है, लेकिन इवेस्ड्रॉपिंग थोड़ा अलग चीज है। क्रैक होता है, फोन क्रैक हो सकता है, फोन क्रैक हो सकता है, फोन भूल गया तो हाँ वो क्रैक हो सकता है। वो अगर उसमें पासवर्ड है भी तो आप सेफ नहीं है। आपको याद होगा मेरे ख्याल से आरती की क्या था वो, क्या?
हाँ सर, हाँ सर, ब्रूट फोर्स।
हाँ, ब्रूट फोर्स, आ, उसको बोलते हैं ब्रूट फोर्स। अगर ब्रूट फोर्स में बोल भी दे रहे हैं, ब्रूट फोर्स में, अच्छा आरती को छोड़कर भी बताएगा कि ब्रूट फोर्स लगा करके भी फोन को अनलॉक कर सकते हैं। ब्रूट फोर्स हम लोग नहीं कर सकते, लेकिन कोई बता सकता है कि ब्रूट फोर्स क्या होता है। हाँ निमेश बोलिए।
Sir different combination of password use करके फ़ोन को अनलॉक करना।
हाँ, ये जो है वो लाखों करोड़ों पासवर्ड दे देंगे, कोई ना कोई तो सेट कर ही जाएगा। तो this is called brute force. आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग एक आर्टिकल कवर करेंगे और उसके बाद हम लोग छोड़ देंगे। आ, आप लोगों को पता है नी, नीति आयोग के जो सीईओ हैं अमिताभ कांत, ये अभी हाल में क्या बोले, एक मिनट, हाँ, कि India has too much democracy, इसीलिए यहाँ पे रिफॉर्म्स नहीं हो पा रहे हैं। तो अभी हमारे फार्मर्स का प्रोटेस्ट चल रहा है, तो प्रोटेस्ट चल रहा है तो मतलब इनका कहना था कि फार्मर लोग जो हैं ये आ गए, डेमोक्रेसी है ना, अगर कोई ऑटोक्रेसी होता तो थियानमन बन गया होता, तो थियानमन बन गया होता तो गोली चल गया होता, तो India तो ऐसा है नहीं, India is democracy. तो इनका कहना है कि India is too much democracy और इसीलिए यहाँ पर रिफॉर्म्स नहीं हो पा रहे। तो ये मतलब सरकार का भक्ति करने के लिए किसी भी लो तक पहुंच जाना, ये इसको कहते हैं। मतलब India is democracy, हम कंसल्टेशन पे भरोसा रखते हैं कि जब भी सरकार कुछ काम करेगी तो जनता से कंसल्ट करते हैं। पार्लियामेंट इसलिए तो बना हुआ है, ऑटोक्रेसी होता तो राजा नहीं होता, पार्लियामेंट बना हुआ है, हमारे रिप्रेजेंटेटिव है। तो सरकार जो है वो बिना पार्लियामेंट से पूछे हुए कोविड के दौरान में ऑर्डिनेंस के थ्रू और लॉ ले आती है, और उसके बाद डिस्कशन के लिए वो हमारे पार्लियामेंट्रियन को काफी कम टाइम देती है और उसके बाद लॉ बना देती है, और उसके बाद लोग विरोध करते हैं तो बोलते हैं कि it is too much democracy. तो डेमोक्रेसी अगर होता तो इस तरह से तो बिल ही नहीं पास हुआ होता।
डेमोक्रेसी के थ्रू आया होता। तो ये मतलब हमारे जो बाद में वो बोले कि अरे हमको मिसकोट किया गया, बट ये सब कुछ चल रहा है। ऐसा करते हैं, इस इस ए वीक लगता है हमारा लंबा खिंचाएगा, तो हमको नहीं लगता कि कल भी हम फिनिश कर पाएंगे, तो दो दिन और, यानी कि सैटरडे और संडे, यानी कि आप लोग का टेस्ट अब ट्यूसडे को जाएगा। ठीक है, जो भी हो। तो हाँ, किसी को कुछ पूछना है इसके बाद अब फार्मर्स प्रोटेस्ट ही है, तो उसको हम लोग कवर करेंगे बाद में। किसी को कुछ पूछना है? आरती?
और हमको पूछना है ना कि ये जो जो भी ये टेक जाइंट्स है, ये इनके हाथ में डाटा तो किसी का भी प्रोटेक्टेड नहीं है।
हम्म।
अगर ये प्रोटेक्टेड होता तो डेटा प्रोटेक्शन बिल में लोकलाइज प्रोसेसिंग या लोकल सर्वर्स रखने की बात क्यों होती?
नहीं, कुछ डेटा तो ऐसा होता है ना कि वो पब्लिक ही है। ये चैटिंग जो होगा ये ये अलग मुद्दा हो गया ना, लेकिन हमारा बाकी प्रोफाइल्स जो है, जैसे मान लीजिए कि आप क्रेडिट कार्ड ट्रांजैक्शन करती हैं तो अमाउंट्स वगैरह तो इनको पता होता ही है ना कि क्या अमाउंट है। क्रेडिट कार्ड का नंबर और सीवीवी ये स्टोर नहीं करते, सीवीवी नहीं करते, क्रेडिट कार्ड का नंबर तो स्टोर करते ही हैं। तो ये डेटा तो, कुछ डेटा तो है ही, जेंडर का डेटा, चैटिंग का नहीं, मतलब बाकी तो बहुत सारे डेटा है ना फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में, या फिर या फिर मेडिकल ट्रांजैक्शन में, मेडिकल में वो इसीलिए लोकलाइजेशन का जो बात है कि आ, कहीं पर आपका जैसे आज का हॉस्पिटल्स भी है, तो हॉस्पिटल्स है तो आपका एक्सरे वगैरह को भी डिजिटल फॉर्म में रखते ही हैं, तो वो सारा का सारा डेटा जो है वो रिवील हो सकता है। और फाइनेंशियल सेक्टर में बाकी लोग बात कर ही लिया, अकाउंट नंबर और भी आधार से लिंक है तो कहीं वो भी डेटा।
सर।
और कुछ? अच्छा, हम थोड़ा उस बात को और बात कर रहे थे उस दिन, आपसे हम क्वेश्चन पूछने भूल गए थे उस बारे में कि जो ये सिस्टम है ना इनक्रिप्शन का, इनक्रिप्शन का सिस्टम जो होता है इस इस बेसिस पे काम करता है कि दो बड़े बड़े प्राइम नंबर्स को, बड़े बड़े प्राइम नंबर्स को one two five nine six three four zero one मान लीजिए, one five nine three two one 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 seven, ये बड़े प्राइम नंबर है। इनको अगर मल्टीप्लाई कर दिया जाए, एक जनरल वे में बता रहे हैं, तो जो नंबर निकलेगा उस नंबर से इन दोनों नंबर को निकालना it is quite difficult for computer. Computer multiply करने कर देगा फटाफट, लेकिन आप बोलेंगे कि वो निकाल के ले आओ, तो ये यही जो दो नंबर है, एक, एक तरह से एक जनरल में बात कर रहे हैं, ये दो नंबर जो है पासवर्ड का काम कर सकते हैं, और वो जो सामने वाला नंबर है वो उसको दिख रहा है, बट ये पासवर्ड जो है वो एक्चुअली क्या है, वो मतलब ये डिवीजन का डिफिकल्टी के पर ही काम करता है। जनरल सा बात याद रखिएगा कि ये प्राइम नंबर्स का फैक्टर निकालना बड़े प्राइम नंबर का कंप्यूटर के लिए इट इज टू टेडियस। अगर ये है तो इसी बेसिस पर ये क्रिप्टोग्राफी चलता है। अभी का जो क्रिप्टोग्राफी है, क्वांटम कंप्यूटिंग आएगा तो उसका उसका क्रिप्टोग्राफी जो होगा वो चेंज हो जाएगा।
Okay sir.
प्रोबेबली और किसी का क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, फिर हम लोग इसी टाइम में मिलते हैं कल। क्लोज कर रहे हैं।
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.